नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ग्रामीण ज्ञान धारा यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे संविधान के भाग एक के बारे में। इसका नाम क्या है भाग एक का? संघ और उसका राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है भाग एक में? अनुच्छेद है एक से चार तक। तो हम आज भाग एक का डिटेल से अध्ययन करेंगे। भाग एक नाम क्या है? संघ और उसका राज्य क्षेत्र। तो अनुच्छेद एक का क्या नाम है? संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद दो का क्या नाम है? नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। दो के निरस्त कर दिया है। अनुच्छेद तीन, नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्य के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन। अनुच्छेद चार में क्या है? पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक, अनुषांगिक और परिणामिक विषयों का उपबंध करने के लिए अनुच्छेद दो और तीन के अधीन बनाई गई विधियाँ। तो संघ का नाम और राज्य क्षेत्र कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक में। अनुच्छेद एक में क्या है? संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद दो में क्या है? नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। तो नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना कौन से अनुच्छेद के तहत किया जाता है? अनुच्छेद दो के तहत। नए राज्यों का निर्माण, याद रखना स्थापना नहीं, निर्माण है। निर्माण और वर्तमान राज्य के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन कौन से अनुच्छेद के तहत किया जाता है? अनुच्छेद तीन के तहत। और अनुच्छेद चार क्या है? पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक, अनुषांगिक और परिणामिक विषयों का उपबंध करने के लिए अनुच्छेद दो और तीन के अधीन बनाई गई विधियाँ। अब हम एक एक करके इन अनुच्छेदों को डिटेल से पढ़ेंगे। जो भारत की संघीय प्रणाली है वो कहाँ से ली गई है? संघीय प्रणाली कनाडा से। संघीय तंत्र कहाँ से लिया गया है? संघीय तंत्र, संघीय तंत्र लिया गया है भारत शासन एक्ट 1935 से। अब देखते हैं अनुच्छेद एक। अनुच्छेद एक क्या है? संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। यह नाम कौन सा? भारत नाम हाल ही में चर्चा में रहा क्योंकि सरकार ने संसद का विशेष सत्र बुलाया था, तो उसके कारण कयास लगाए जा रहे थे कि क्या अनुच्छेद चौवालीस यानी समान नागरिक संहिता लाई जाएगी या एक देश एक चुनाव किया जाएगा या भारत का ऑफिशियल नाम कर दिया जाएगा। इस संबंध में चर्चा में रहा। आप मुझे नीचे कमेंट में बताइए कि जो संसद का विशेष सत्र हुआ था उसके अंदर क्या परिवर्तन किया गया या किससे संबंधित वह संसदीय सत्र बुलाया गया। और भारत ने जो जी ट्वेंटी की बैठक हुई थी उसमें भी अपना नाम इंडिया की जगह B H A R T Bharat लिखा, जो राष्ट्रपति द्वारा अनेक राष्ट्राध्यक्षों को भोज के लिए आमंत्रित किया गया, उस गैजेट में भी भारत नाम उपयोग में लिया गया। तो हमें पता होना चाहिए अनुच्छेद एक में वर्णन है भारत और इंडिया दोनों नामों का। और भारत क्या होगा? राज्यों का संघ होगा। किसका संघ होगा? राज्यों का संघ होगा। और अब देखते हैं अनुच्छेद एक के भाग दो के बारे में। अनुच्छेद एक दो में क्या कहा गया है कि राज्यों और उनके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्टित हैं। और यह कब जोड़ा गया? यह सातवें संविधान संशोधन 1956 के तहत प्रावधान जोड़ा गया। यानी पहले अलग प्रावधान था, उसके स्थान पर इसे रिप्लेस कर दिया गया। अनुच्छेद एक के पार्ट तीन में क्या लिखा गया है? भारत के राज्य क्षेत्र में कौन कौन शामिल होंगे? राज्यों के राज्य क्षेत्र, पहली अनुसूची में विनिर्दिष्टित संघ राज्य क्षेत्र यानी यूटी, ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएँ समाविष्ट होंगे। तो भारत के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? भारत के राज्य क्षेत्र यानी स्टेट जो भी है, दो नंबर यूटी यानी पहली अनुसूची में जो विनिर्दिष्टित यूटी है, संघ राज्य क्षेत्र हैं वो, और ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो भारत द्वारा अर्जित किए जाएँ, ये किसमें शामिल होते हैं? भारत के राज्य क्षेत्र में सम्मिलित होते हैं। अनुच्छेद एक से क्या क्वेश्चन बन सकता है? तो पहला तो याद रखिए अनुच्छेद एक में के कितने पार्ट हैं? तीन पार्ट। तो इसमें भारत और इंडिया कौन से अनुच्छेद में नाम दिए गए हैं? यानी दोनों नाम दिए गए हैं। अनुच्छेद एक एक में नाम दिया गया है भारत अर्थात इंडिया। राज्यों का संघ होगा, यह भी अनुच्छेद एक एक में बताया गया है। राज्य और राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्टित हैं। ये किसमें है? अनुच्छेद एक और दो में। अनुच्छेद दो में तो कहा गया है कि राज्य और उनके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्टित हैं, और तीन ख में कहा गया कि पहली अनुसूची में विनिर्दिष्टित संघ राज्य क्षेत्र यानी यूटी का वर्णन इसके अंदर दिया गया है। कौन से में? तीन ख में। अगला प्रश्न क्या बनता है कि भारत के राज्य क्षेत्र में कितने प्रकार के राज्य हैं? तो याद रखना तीन प्रकार के राज्य हैं, स्टेट यानी राज्य, यूटी और अर्जित किए गए राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद एक मेरे हिसाब से क्लियर हो गया। अब मैं अनुच्छेद एक से संबंधित कुछ कोर्ट के स्टेटमेंट हैं, वो मैं बता देता हूँ। State of West Bengal versus committee for protection of democratic rights 2010 का मामला है। इसमें क्या कहा गया कि अनुच्छेद एक उपबंध करता है कि भारत राज्यों का संघ है। भारत किसका संघ है? राज्यों का संघ है, जो राज्य के फेडरेशन को तात्पर्यित करता है। ये किसमें कहा गया? State of West Bengal versus committee for protection of democratic rights 2010 में यह बात कही गई। इसके अलावा इससे क्या बनता है कि भारत क्या है? भारत विभक्त राज्यों का अविभक्त संघ है, ये भी याद रखना। अब आगे बढ़ते हैं अनुच्छेद दो की तरफ। अनुच्छेद दो में क्या है? नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। तो नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का वर्णन कौन से अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद दो में। इसमें लिखा गया है, संसद विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकेगी। अनुच्छेद दो क्या था? सिक्किम का संघ के साथ संयुक्त किया जाना निरस्त कर दिया गया। कब? 1975 में। कि नए राज्यों का प्रवेश या स्थापन कौन कर सकता है? नए राज्यों का प्रवेश या स्थापन तो संसद कर सकती है। नए राज्यों का प्रवेश या स्थापन तो संसद सीधी ही कर सकती है या कोई तरीका है? तो भाई साहब तरीका है इसका, किसके द्वारा? विधि के द्वारा। और ऐसे निबंधनों और शर्तों पर करेगी जो वह ठीक समझे। कौन ठीक समझे? संसद। अब हम देखते हैं अगला तीन नंबर अनुच्छेद। तीन नंबर अनुच्छेद का क्या नाम है? नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्य के क्षेत्र सीमाओं या नामों में परिवर्तन। तो जो नए राज्य है वो बनाए जा सकते हैं, वर्तमान राज्य है उनके क्षेत्रों में परिवर्तन किया जा सकता है, उसकी सीमाओं में परिवर्तन किया जा सकता है और उसके नामों में परिवर्तन किया जा सकता है। कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद तीन के तहत। इसमें परिवर्तन कौन कर सकता है? तो संसद कर सकती है। किसके द्वारा? विधि के द्वारा। अनुच्छेद तीन क में क्या बताया गया है? किसी राज्य में से उसका राज्य क्षेत्र अलग करके या दो या अधिक राज्यों को या राज्यों के भागों को मिलाकर अथवा किसी राज्य क्षेत्र को किसी राज्य के भाग के साथ मिलाकर नए राज्य का निर्माण कर सकेगी। तो किस प्रकार से? एक तो बताया गया है कि कोई, मानो ये एक कोई स्टेट है, तो ये स्टेट है, इसको अलग करके, यानी एक ये स्टेट बना दिया, एक ये स्टेट बना दिया, या दो या अधिक राज्यों को, या सपोज कीजिए ये एक राज्य है, ये एक राज्य है, दो राज्य हैं अलग अलग, इन दोनों को मिला दिया, इन दोनों को मिला दिया और एक नया राज्य बना दिया। अथवा क्या कर सकते हैं, कोई राज्य है उसके दो राज्यों के उसके कोई इस भाग को मिलाकर, यानी इसके है ये दोनों भागों को मिला दिया और दोनों भागों को मिलाकर ये एक और दो तो पहले ही राज्य था, ये तीसरा एक, ये तीसरा एक नया राज्य बना दिया। तो इस प्रकार से अलग अलग राज्य बना सकती है। कौन? संसद। किसके द्वारा? विधि के द्वारा। किसमें लिखा गया है? अनुच्छेद तीन में। अनुच्छेद तीन ख में क्या लिखा गया है? किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ा सकती है, यानी कोई राज्य है उसका क्षेत्र है, क्या कर सकती है? क्षेत्र, यानी पहले वो राज्य है वो इतना आता था तो वो राज्य को बढ़ाकर, क्षेत्र का बढ़ाकर इतना कर सकती है। किसी राज्य का क्षेत्र घटा सकती है, ये किस अनुच्छेद में है? तीन ग में। किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है, अनुच्छेद तीन ग में। किसी राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती है, अनुच्छेद तीन अड़े में। अनुच्छेद तीन क में क्या बताया गया है? राज्यों का निर्माण। तीन ख में राज्य का क्षेत्र बढ़ा सकती है, फिर घटा सकती है, फिर सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है और फिर नाम में परिवर्तन कर सकती है। परंतु इस प्रयोजन के लिए कोई विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना और जहां विधेयक में अंतर्विष्ट प्रस्थापना का प्रभाव राज्यों में से किसी के क्षेत्र, सीमाओं या नाम पर पड़ता है, वहां पर उस राज्य के विधानमंडल द्वारा उस पर अपने विचार ऐसी अवधि के भीतर जो निर्देश में विनिर्दिष्ट की जाए या ऐसी अतिरिक्त अवधि के भीतर जो राष्ट्रपति द्वारा अनुज्ञात की जाए या प्रकट किए जाने के लिए वह विधेयक राष्ट्रपति द्वारा उसे निर्देशित नहीं कर दिया गया है और इस प्रकार विनिर्दिष्ट या अनुज्ञात अवधि समाप्त नहीं हो गई है, संसद के किसी सदन में पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता। इसके अंदर क्या है? इसके अंदर बताया गया है कि यह ऐसा कोई विधेयक है इस प्रकार के नए राज्यों के निर्माण, वर्तमान राज्य के क्षेत्र सीमाओं या नामों में परिवर्तन द्वारा कोई राज्य का क्षेत्र घटाना बढ़ाना आदि, तो इसके लिए पूर्व अनुमति किसकी आवश्यक होती है? राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बिना किसी सदन में नहीं लाया जा सकता। इसके अलावा कि यदि इससे कोई राज्य इफेक्ट हो रहा हो या कोई राज्य प्रभावित हो रहा हो तो उस राज्य की विधानमंडल में भी इस प्रकार का विधेयक रखना होगा और विधानमंडल उसे जो विधेयक है उसके अंदर दिए गए समय या राष्ट्रपति द्वारा बताए गए समय के अंदर प्रस्ताव को पारित करना होगा। और यदि समय अवधि पूरी हो गई है और विधेयक को इस प्रकार से प्रस्तावित नहीं किया गया है उस राज्य के विधानमंडल के द्वारा, तो उसे संसद के किसी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, वरना नहीं। स्पष्टीकरण में एक के अंदर दिया गया है कि इस अनुच्छेद के खंड क से अड़े में राज्य के अंतर्गत संघ राज्य क्षेत्र है, किंतु परंतु में राज्य के अंतर्गत संघ राज्य क्षेत्र नहीं है। यानी जो इसमें परंतु दिया गया है कि राष्ट्रपति की अनुमति, तो इसमें जो यूटी में परिवर्तन करना होगा तो उसमें किसी प्रकार का परामर्श नहीं करना पड़ेगा, यानी इसके अंदर डायरेक्ट संसद है वो बदलाव कर सकती है किसमें, यूटी में। स्पष्टीकरण दो, खंड क द्वारा संसद को प्रदत्त शक्ति के अंतर्गत किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के किसी भाग को किसी अन्य राज्य या संघ के राज्य क्षेत्र के साथ मिलाकर नए राज्य या संघ राज्य क्षेत्र का निर्माण कर सकता है। क्या कर सकता है? या तो नया राज्य बना सकता है, नया राज्य या यूटी बना सकती है दो। इस प्रकार से आपने उदाहरण देखा होगा पीछे हाल ही में कि जो जम्मू कश्मीर है उसको अलग करके क्या बना दिया था, दो यूटी बना दिया था। इस प्रकार से एक तो जम्मू एंड कश्मीर, एक लद्दाख। तो इसका पावर कौन से अनुच्छेद के तहत मिलता है? उस इसका पावर अनुच्छेद तीन के तहत मिलता है किसे, संसद को। अब हम देखेंगे अनुच्छेद चार। अनुच्छेद चार के अंदर है पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक, अनुषांगिक और परिणामिक विषयों का उपबंध करने के लिए अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन के अधीन बनाई गई विधियाँ। यानी इसके अंदर चार एक के अंदर क्या बताया गया कि अनुच्छेद दो या अनुच्छेद तीन में निर्दिष्ट किसी विधि में पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन के लिए ऐसे उपबंध अंतर्विष्ट होंगे जो उस विधि के उपबंधों को प्रभावी करने के लिए आवश्यक हों तथा ऐसे अनुपूरक, अनुषांगिक और परिणामिक उपबंध भी जिसके अंतर्गत ऐसी विधि से प्रभावित राज्य या राज्यों के संसद में और विधानमंडल या विधानमंडलों में प्रतिनिधित्व के बारे में उपबंध हैं अंतर्विष्ट हो सकेंगे जिन्हें संसद अवश्य समझे। तो इससे संबंधित है वो संसद उपबंध बना सकती है। अनुच्छेद चार दो के अंतर्गत क्या दिया गया है? पूर्वोक्त प्रकार की कोई विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रयोजन के लिए इस संविधान का संशोधन नहीं समझी जाएगी। तो वो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन नहीं समझा जाएगा, अर्थात साधारण संशोधन के तहत ये सब बदलाव किए जा सकते हैं। तो अतः इससे क्या स्पष्ट होता है कि सामान्य बहुमत व साधारण विधायी प्रक्रिया से पारित करके नए राज्यों का निर्माण, नाम परिवर्तन आदि संसद कर सकती है। जो राष्ट्रपति की सिफारिश वाला है, जो अनुच्छेद तीन के अंतर्गत दिया गया था, परंतु वो कब जोड़ा गया था, तो मैं ये वो बता दूँ, पांचवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचपन के तहत जोड़ा गया था। उसके अंदर जो राष्ट्रपति राज्य विधानमंडल का मत मानने को बाध्य नहीं है, वह इसे स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है। अब मैं जो आपको कुछ महत्वपूर्ण चीजें रह गई हैं वो बता दूँ। Mangal Singh versus union of India उन्नीस सौ सड़सठ का मामला आया था। उसमें कहा गया कि अनुपूरक, आनुषंगिक और परिणामिक प्रावधान बनाने की शक्ति संपूर्ण राज्य में किसी भी अंग को समाप्त करने के लिए संसद को समर्थवान नहीं बनाती।
यानी क्या है कि किसी भी अंग को है वो समाप्त नहीं कर सकती, इस प्रकार की शक्ति संसद के पास नहीं है। आप बता सकते हैं कि अनुच्छेद तीन के तहत कितने प्रकार के परिवर्तन किए जा सकते हैं? पांच प्रकार के परिवर्तन। नए राज्यों का निर्माण किसमें से? पूर्व बने हुए राज्य या यूटी में से। दूसरा, किसी राज्य के क्षेत्र को क्या कर सकती है? बढ़ा सकती है या क्या कर सकती है? घटा सकती है। चार नंबर, सीमा परिवर्तन कर सकती है। पांच नंबर, नाम परिवर्तन कर सकती है। तो इस प्रकार से पांच प्रकार के परिवर्तन किए जा सकते हैं। अब इससे हमें यह पता चलता है कि संविधान द्वारा क्षेत्रीय एकता, क्षेत्रीय एकता या राज्य के अस्तित्व की कोई गारंटी नहीं दी गई है, क्योंकि संसद इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन कर सकती है। 1960 में बेरूबाड़ी संघ मामले में राष्ट्रपति ने अपनी शक्ति का प्रयोग करते हुए सुप्रीम कोर्ट से पूछा कि क्या संसद को यह भी अधिकार है कि वो किसी राज्य के क्षेत्र को समाप्त कर अनुच्छेद तीन के तहत भारतीय क्षेत्र को किसी अन्य देश को दे सकती है। तो इस पर एससी ने क्या रिप्लाई दिया? एससी ने कहा, संसद की शक्ति राज्य की सीमा समाप्त करने व भारतीय क्षेत्र को अन्य देश को देने की नहीं है। यह कार्य अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन करके ही किया जा सकता है। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ? नौवां संविधान संशोधन 1960 हुआ और उन्नीस सौ उनहत्तर में एससी ने क्या कहा? उन्नीस सौ उनहत्तर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, भारत और अन्य देशों के बीच सीमा निर्धारण विवाद हल करने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं है। यह कार्य कार्यपालिका द्वारा किया जा सकता है। इसमें भारतीय क्षेत्र को विदेश को सौंपना शामिल नहीं है। नौवें संविधान संशोधन 1960 के तहत क्या किया गया था? बेरूबाड़ी, बेरूबाड़ी क्षेत्र को क्या कर दिया गया? पाकिस्तान को सौंप दिया गया। और इसके बाद एक महत्वपूर्ण संविधान संशोधन और किया गया, सौवां संविधान संशोधन कब? 2015 में। किस लिए? भारत व बांग्लादेश, बांग्लादेश की सीमा विवाद सुलझाने के लिए। इसके तहत 111 विदेशी अंतः क्षेत्र बांग्लादेश को दे दिए गए और इक्यावन अंतः क्षेत्र भारत को हस्तांतरित कर दिए गए। तो कुल 6.1 किलोमीटर सीमा का क्या हुआ? सीमांकन कर दिया गया। इसके लिए चार राज्यों की अनुसूची में बदलाव किया गया। कौन से कौन से? असम, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा व मेघालय। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। संघीय तंत्र कहां से लिया गया? संघीय तंत्र 1935 के भारत शासन अधिनियम से लिया गया, जबकि संघीय शासन प्रणाली, संघीय शासन प्रणाली कहां से ली गई? कनाडा के संविधान से ली गई। राज्य के भीतर अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों हेतु विशेष प्रावधान कौन सी अनुसूची में है? तो वो है पांचवी व छठी अनुसूची में। अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र का वर्णन कौन से भाग में है? तो भाग दस में वर्णन है इसका। भारत में कितने राज्य हैं? भारत में कितने राज्य हैं? 28 राज्य। और भारत में संघ शासित क्षेत्र कितने हैं? आठ संघ शासित क्षेत्र हैं, यानी आठ यूटी हैं। वो इस मैप में आराम से पढ़ सकते हैं कि संघ और यूटी कौन कौन सी है, इसकी अलग से आप लिस्ट बना लीजिए, साथ में जो भी राज्य है उसकी राजधानी भी लिख लीजिए ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। अब आपको ये बताना भी जरूरी है कि कई राज्य के पूर्व नाम थे वो बदल दिए गए हैं। तो परिवर्तित राज्य के कितने नाम है? आठ राज्यों के नाम बदल दिए गए। सबसे पहले नाम किसका बदला गया? संयुक्त प्रांत का। कब बदला? 1950 में। नाम बदलकर क्या कर दिया गया? उत्तर प्रदेश। फिर नाम किसका बदला? मद्रास का। मद्रास का नाम बदलकर क्या कर दिया? तमिलनाडु। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। फिर नाम किसका बदला? मैसूर राज्य का। मैसूर राज्य का नाम बदलकर क्या कर दिया? मैसूर राज्य का नाम बदलकर कर दिया कर्नाटक। कब बदला? उन्नीस सौ तिहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर में ही लखद्वीप, मिनिकोय व अमीनदीव का नाम बदलकर क्या कर दिया? इसका नाम बदलकर कर दिया लक्षद्वीप। कब? उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगला नाम बदला दिल्ली का। ये दिल्ली है, दिल्ली का नाम बदलकर क्या कर दिया? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली। कब बदला? उन्नीस सौ बानवे। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली नाम कर दिया गया उन्नीस सौ बानवे में। और 2006 में उत्तरांचल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? उत्तरांचल का नाम बदलकर कर दिया गया उत्तराखंड। कब किया गया? 2006 में।
लेटेस्ट कानून है जम्मू कश्मीर पुनर्गठन एक्ट, ये कब बनाया गया? 2019 में। पहला भाषाई राज्य किसे बनाया गया? पहला भाषाई राज्य बनाया गया आंध्र प्रदेश को। इसके लिए आंध्र राज्य पुनर्गठन एक्ट उन्नीस सौ तिरपन लागू किया गया। तेलुगु भाषी के लिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को गठित हुआ आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ तिरपन में। फिर आंध्र प्रदेश का पुनर्गठन भी किया गया। कब किया गया? 2014 में। इससे क्या बनाया गया? नया स्टेट तेलंगाना। इसके बाद आंध्र प्रदेश व मद्रास सीमा परिवर्तन एक्ट भी लाया गया। कब? उन्नीस सौ उनसठ में। उन्नीस सौ उनसठ में ही मद्रास राज्य का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तमिलनाडु कर दिया गया। पुडुचेरी से नाम बदल दिया गया पांडिचेरी। नाम परिवर्तन एक्ट 2006 में लाया गया। इसके अलावा गोवा दमन एवं दीव पुनर्गठन एक्ट कब लाया गया? ये उन्नीस सौ सत्तासी में लाया गया। गोवा दमन एवं दीव पुनर्गठन एक्ट उन्नीस सौ सत्तासी। उन्नीस सौ साठ में मुंबई पुनर्गठन एक्ट लाया गया। इसके अंदर गुजरात व महाराष्ट्र दो अलग अलग राज्य बना दिए गए। इसके अलावा राजस्थान में मध्य प्रदेश राज्य क्षेत्र अंतरण एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ उनसठ में। और 2000 में मध्य प्रदेश पुनर्गठन एक्ट लाया गया। इसके अलावा पंजाब पुनर्गठन एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ छियासठ के तहत पंजाब और हिमाचल प्रदेश को अलग दो राज्य बना दिए गए। और इसके अलावा चंडीगढ़ को भी अलग यूटी बना दिया गया। हरियाणा नामक एक नए राज्य को भी बना दिया गया। ये भी पंजाब पुनर्गठन एक्ट उन्नीस सौ छियासठ के तहत हुआ। फिर हरियाणा और उत्तर प्रदेश सीमा परिवर्तन एक्ट लाया गया उन्नीस सौ नेवासी में। और उत्तर प्रदेश पुनर्गठन एक्ट कब लाया गया? 2000 में। बिहार और उत्तर प्रदेश सीमा परिवर्तन एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ अड़सठ में। बिहार और पश्चिमी बंगाल राज्य अंतरण एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ छप्पन में। चंद्रनगर विलय एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ चौपन में। सिक्किम हेतु कब एक्ट लाया गया? छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के तहत। असम हेतु एक्ट कब लाया गया? असम हेतु एक्ट लाया गया उन्नीस सौ इक्यावन में। असम सीमा परिवर्तन एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन। नागालैंड राज्य हेतु कब लाया गया? नागालैंड राज्य हेतु उन्नीस सौ बासठ में लाया गया। पूर्वोत्तर क्षेत्र पुनर्गठन एक्ट कब लाया गया? उन्नीस सौ इकहत्तर में लाया गया। इसके अंदर मेघालय व मिजोरम।
अरुणाचल प्रदेश आदि शामिल थे। और त्रिपुरा हेतु कौन सा संविधान संशोधन किया गया? नौवां संविधान संशोधन 1960 त्रिपुरा हेतु किया गया। ओडिशा का नाम परिवर्तन कर कर उड़ीसा कब किया गया? 2011 में। इस हेतु उड़ीसा नाम परिवर्तन एक्ट लाया गया 2011 में। तो ये महत्वपूर्ण एक्ट थे। इसके अलावा मैं आपको आगे मैप दे रहा हूं, उसको पॉज करके पढ़ लीजिए। उन्नीस सौ छप्पन के बाद बने यूटी व राज्य। उन्नीस सौ छप्पन के समय चौदह राज्य व छह यूटी थी, यानी छह केंद्र शासित प्रदेश थे। वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में अट्ठाईस राज्य व आठ यूटी हैं। और आज़ादी के समय क्या स्थिति थी? आज़ादी के समय दो तरह के थे, एक तो ब्रिटिश प्रांत, क्या थे? ब्रिटिश प्रांत, और दूसरा देसी रियासत। देसी रियासत कितनी थी? पांच सौ बावन। इसमें पांच सौ उनचास भारतीय विभाजन के समय मिल गई और तीन जो बाद में विलय की गई कौन सी थी? हैदराबाद, हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर। हैदराबाद को पुलिस कार्रवाई द्वारा, जूनागढ़ को जनमत संग्रह द्वारा और कश्मीर को विलय पत्र द्वारा भारत में शामिल किया गया। तो भाषाई आधार पर गठित प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को तेलुगु भाषी बना। उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? तेलंगाना। किससे अलग हुआ? आंध्र प्रदेश से। और 2019 में जम्मू और कश्मीर तथा लद्दाख दो यूटी बने। दादरा व नागर हवेली व दमन व दीव का विलय कब कर दिया गया? 26 जनवरी 2020 को। कौन सा राज्य कब बना? पंद्रहवां राज्य कौन सा बना? पंद्रहवां राज्य बना गुजरात। कौन सा बना? गुजरात। कब बना? 1960 में। सोलहवां राज्य कौन सा बना? नागालैंड। कब बना? उन्नीस सौ तिरसठ में। सत्रहवां राज्य कौन सा बना? हरियाणा। कौन सा बना? हरियाणा। कब बना? उन्नीस सौ छियासठ में। अठारहवां राज्य कौन सा बना? हिमाचल प्रदेश। कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर में। उन्नीसवां राज्य कौन सा बना? मणिपुर। कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर में। बीसवां राज्य कौन सा बना? त्रिपुरा। कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर में। इक्कीसवां राज्य कौन सा बना? मेघालय। कौन सा बना? मेघालय। कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर में। बाईसवां राज्य कौन सा बना? सिक्किम। कब बना? उन्नीस सौ पचहत्तर में। तेईसवां राज्य कौन सा बना? मिजोरम। कब बना? उन्नीस सौ सत्तासी में।
उन्नीस सौ सत्तासी में। चौबीसवां राज्य कौन सा बना? चौबीसवां राज्य बना अरुणाचल प्रदेश। कब बना? उन्नीस सौ सत्तासी में। पच्चीसवां राज्य कौन सा बना? गोवा। कब बना? उन्नीस सौ सत्तासी में। छब्बीसवां राज्य कौन सा बना? छत्तीसगढ़। कब बना? 2000 में। सत्ताईसवां राज्य कौन सा बना? उत्तराखंड। कब बना? 2000 में। अट्ठाईसवां राज्य कौन सा बना? झारखंड। कब बना? 2000 में। उनतीसवां राज्य कौन सा बना? तेलंगाना। कब बना? 2014 में। और पुडुचेरी को भारत में किस संविधान संशोधन के तहत मिलाया गया? चौदहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ के तहत। और गोवा हेतु कौन सा ऑपरेशन किया गया? गोवा हेतु 1961 में ऑपरेशन विजय किया गया। ब्रिटिश काल में 1912 में भाषाई आधार पर तीन राज्यों का गठन हुआ था। ब्रिटिश काल में कितने राज्य बने थे? तीन राज्य। कौन से? बिहार, उड़ीसा, असम। तो ये भी याद रखना कि ब्रिटिश काल में भी भाषाई आधार पर बना था, जबकि स्वतंत्रता के बाद पहला कौन बना था? आंध्र प्रदेश। भाग 21 के तहत विशेष प्रावधान वाले राज्य कितने हैं? 12। कौन कौन से हैं उनका नाम बता देता हूं आपको। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। ये बारह राज्य हैं। ये भाग इक्कीस के तहत विशेष प्रावधान वाले राज्य हैं। इनका वर्णन कौन से अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर के अंदर। 1950 के समय भारतीय क्षेत्र में चार प्रकार के राज्य थे, क, ख, ग व ग। क के अंदर नौ राज्य थे, ख के अंदर नौ राज्य थे, ग के अंदर दस राज्य थे, ग के अंदर एक राज्य था। अब हम थोड़ा देख लेते हैं क्षेत्रीय परिषद के बारे में। क्षेत्रीय परिषद कितनी है? पांच हैं। उत्तरी, मध्य, पश्चिमी, पूर्वी, दक्षिणी। एक पूर्वोत्तर परिषद भी है, ये क्षेत्रीय परिषद के अंदर शामिल नहीं है। यह क्षेत्रीय परिषद केवल चर्चात्मक व परामर्शदात्री निकाय है। राज्य पुनर्गठन एक्ट उन्नीस सौ छप्पन की धारा पंद्रह के अंदर इनका प्रावधान किया गया है। पूर्वोत्तर परिषद हेतु पूर्वोत्तर परिषद एक्ट उन्नीस सौ इकहत्तर में लाया गया। गठन कौन करता है इनका? राष्ट्रपति। अध्यक्ष कौन होता है? गृह मंत्री या राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री। उपाध्यक्ष संबंधित राज्य के सीएम है, वो रोटेशन आधार पर आते हैं। उत्तरी परिषद में कितने राज्य शामिल हैं? आठ। मध्य परिषद में चार, पश्चिमी में चार, दक्षिणी में छह राज्य, पूर्वी में चार राज्य।
और पूर्वोत्तर में आठ राज्य शामिल हैं। उत्तरी का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली। मध्य का इलाहाबाद, पश्चिमी का मुंबई, दक्षिणी का चेन्नई, पूर्वी का कोलकाता। इस वीडियो को कंठस्थ कर लीजिए और बने रहिए ग्रामीण ज्ञान धारा यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।